हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Drkanhaiya, बीकानेर, राजस्थान से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से एक ऐसा अधूरा सत्य आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं जिसकी वजह से बहुत सारी मानसिक परेशानियां पैदा हो जाती है। अक्सर मानसिक परेशानियां हैं वो अधूरे सत्य के कारण ही पैदा होती है। तो मैं आप लोगों के साथ में पूरा केस शेयर कर रहा हूं, बहुत अच्छे समझिएगा। ये जो एग्जाम्पल है ये 30 साल के एक व्यक्ति का एग्जाम्पल है जो अलग-अलग तरह के मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुनते थे, अलग-अलग तरह की किताबें पढ़ते थे। खूब सारा उन्होंने मोटिवेशन का कंटेंट अपने पास में इकट्ठा किया। उन्होंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन पढ़ा, उन्होंने पावर ऑफ थिंकिंग पढ़ा, power of thinking, power of big thinking, मतलब बड़ा सोचोगे तो जिंदगी में बड़ा मिलेगा। लॉ ऑफ अट्रैक्शन मतलब जिस चीज के बारे में सोचोगे वो चीज तुम्हें अपने आप मिल जाएगी। और कई लोग इस तरह की बातें बोल देते हैं कि जैसा सोचोगे वैसा ही मिलेगा। तो ये जो थॉट प्रोसेस है, यहां पर ये जो थॉट है, इन थॉट के कारण अगर हम इनको सही तरीके से अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, समझ नहीं पाते, तो ये कई सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी क्रिएट कर देता है। जैसे मैं आपको जो एग्जाम्पल समझा रहा हूं, जो एक्सप्लेन कर रहा हूं, समझना कि इन्होंने इन चीज़ों को पढ़ा कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन को पढ़ लिया, पावर ऑफ बिग थिंकिंग को पढ़ लिया, और जैसा सोचोगे वैसा ही होगा या वैसा ही चीज़ें आपको मिलेगी। तो यहां से इन्होंने पूरे दिन 24 घंटे, मतलब सोने के अलावा बोलने में 24 घंटे, मतलब इन्होंने पूरे दिन कुछ इस तरह से सोचना स्टार्ट कर दिया कि अपने कमरे में बैठे हैं और ये बड़े-बड़े बिजनेस के बारे में सोचे जा रहे हैं कि मेरा बिजनेस बड़ा हो रहा है, मेरा काम बड़ा हो रहा है, मेरा काम मेरे शहर में फैल रहा है, मेरा काम पूरे इंडिया में फैल रहा है, मेरा काम पूरे विश्व में फैल रहा है। इस तरह से इन्होंने सोचना शुरू कर दिया और ऐसा सोचते सोचते इनको 4-5 साल गुजर गए, लेकिन यहां पे कुछ हुआ नहीं। लेकिन ये सोचने के कार्यक्रम के अंदर कंटिन्यूस चले जा रहे हैं, कंटिन्यूस चले जा रहे हैं, बस एक जगह बैठ के सोचे जा रहे हैं कि कुछ मिलेगा, कुछ मिलेगा, कुछ मिलेगा। तो यहां से इनको जो मिलना स्टार्ट हुआ वो हुआ फ्रस्ट्रेशन। फ्रस्ट्रेशन इनको यहां से मिलना स्टार्ट हुआ। अच्छा, ये फ्रस्ट्रेशन क्यों मिलना स्टार्ट हुआ? क्योंकि भाई खाली एक जगह बैठ के सोचने से कुछ भी नहीं मिलता। एक जगह बैठ के सोचने से ये एक अधूरा सत्य है। भाई लॉ ऑफ अट्रैक्शन के अंदर भी अगर आप सोचते हो कि नहीं, मैं अगर किसी चीज के बारे में सोचता हूं तो वो चीज मुझे मिल जाएगी, ये भी एक आधा अधूरा सत्य है। अगर आप यहीं तक ही टिके हुए हो तो फिर जीवन के अंदर जो फ्रस्ट्रेशन पैदा होना एक सामान्य सी बात है, स्ट्रेस पैदा होना, एंजाइटी पैदा होना एक सामान्य सी बात है, वो होगी ही होगी। अगर आप ये सोचते हो कि नहीं, अगर मैं बड़ा सोचूंगा, अगर मैं बिग सोचूंगा तो चीजें हो जाएगी, तो सिर्फ फ्रस्ट्रेशन मिलने वाला है, स्ट्रेस मिलने वाला है, एंजाइटी मिलने वाली है, नेगेटिविटी मिलने वाली है, इसके अलावा कुछ नहीं होने वाला। ये जैसा सोचूंगा वैसा मुझे मिल जाएगा, ये भी क्या है, एक अधूरा सत्य है। जीवन के अंदर कोई भी जो चीज मिलती है उसके लिए आप सोचते हो, सोचने के साथ साथ में आपको बहुत सारे एक्शंस लेने पड़ते हैं। बहुत सारे एक्शंस कंटिन्यूटी में हर दिन आपको एक्शंस लेने पड़ते हैं। आप सुबह उठते हो, सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक आपको बहुत सारा पुरुषार्थ करना पड़ता है, खूब सारे एक्शंस लेने पड़ते हैं, तब जाके आपके जीवन में कुछ चीजें आपको मिलती हैं। लेकिन अगर आप ये सोचते हो कि नहीं, मैं तो खाली एक जगह बैठ के सोचूंगा क्योंकि मैंने ये पढ़ा है और मुझे चीजें मिल जाएगी, तो यहां पर हम गलत सोच रहे हैं। ये एक अधूरा सत्य है। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल, मैंने अभी रिसेंटली एक व्यक्ति से मिला तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं एक बहुत बड़ा स्पीकर बनना चाहता हूं और मैंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन पढ़ा है, मैंने एक मोटिवेशनल स्पीकर को भी सुना, उन्होंने बोला कि आपको जो बनना है बस उसके बारे में सोचते रहो। तो मैं पिछले दो सालों से अपने घर के अंदर बैठे बैठे मैं बस सोचता रहता हूं कि मैं बड़ा स्पीकर बन गया हूं, लोग मुझे सुन रहे हैं, लोग मेरे आसपास इकट्ठा हो गए हैं, तो ऐसा सोचने से मैं स्पीकर बन जाऊंगा। ऐसा सोचने से आप स्पीकर कभी नहीं बनने वाले। आपने सोचा, सोचने के बाद में उस चीज को एग्जीक्यूट करिए, आप मंच पे जाइए, वहां पे अपना कंटेंट डिलीवर करिए, लोगों के बीच में अपने कंटेंट को रखिए, अपने प्रेजेंटेशन को रखिए, वहां से आपको फीडबैक मिलेगा। वो फीडबैक आपकी स्किल को और ज्यादा तराशेगा, आपकी स्किल धीरे-धीरे बढ़ेगी। ये तरीका है कि जिससे कोई भी चीज आपके अंदर डेवलप होती है। एक व्यक्ति ने मुझे बताया कि सर मैं एक्टर बनना चाहता हूं और मैंने क्या है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन विजुअलाइजेशन उसकी मैं प्रैक्टिस करता हूं। मैं बस अपने कमरे में बैठे-बैठे ये सोचता रहता हूं कि देखो मेरी बड़ी फिल्म रिलीज हो रही है, मैं बॉलीवुड के अंदर काम कर रहा हूं, बॉलीवुड के अंदर जो अवार्ड सेरेमनी है उस अवार्ड सेरेमनी के अंदर मुझे अवार्ड देने के लिए बुलाया जा रहा है, मेरे सामने खूब सारे बॉलीवुड स्टार बैठे हुए हैं, सब लोग खूब सारी तालियां बजा रहे हैं। मैं ऐसा विजुअलाइज कर रहा हूं, मैं ऐसा सोच रहा हूं, तो इससे मैं एक्टर बन जाऊंगा। कैसे एक्टर बन जाओगे इससे? इससे कुछ नहीं होगा। सिंपल एक ओवर थिंकिंग पैदा होगी, हमारे अंदर एक नॉन प्रोडक्टिविटी डेवलप होती है, हम किसी भी प्रोडक्टिविटी के लायक नहीं रह पाते, नॉन प्रोडक्टिव हो जाते, बस एक जगह बैठे बैठे सोच रहे हैं। जब तक आप चीजों को एक्शंस में नहीं डालोगे तब तक चीजें नहीं होने वाली। सोचना तो खाली एक इंफॉर्मेशन है, इस इंफॉर्मेशन से चीजें हो कैसे जाती है, कभी भी नहीं होने वाली। एक तो ये वाला पार्ट जो है वो आप बहुत अच्छे समझिएगा। दूसरा, कई बार लोग यहां पर एक चीज में और फंस जाते हैं, वो क्या है कि जैसे वो ये सुन लेते हैं, ये समझ लेते हैं, तो बहुत सारे लोगों के अंदर जब वो एंजाइटी में जाते हैं, जब वो इलनेस फोबिया का शिकार होते हैं, इलनेस फोबिया का मतलब या फिर panic का शिकार होते हैं, तो उसके अंदर क्या होता है कि उनको अपनी हेल्थ से रिलेटेड नेगेटिव थॉट्स आने लग जाते हैं कि उनको कुछ हार्ट अटैक की प्रॉब्लम हो जाएगा, उनको लीवर का प्रॉब्लम हो जाएगा, उनको कैंसर का प्रॉब्लम हो जाएगा, उनको लकवा मार जाएगा, उनकी फैमिली में किसी को कोई प्रॉब्लम हो जाएगा, फैमिली में कोई बीमार हो जाएगा, या फिर उनका बिजनेस है वो गड़बड़ हो जाएगा, उनका परिवार है वो गड़बड़ हो जाएगा, उनके रिश्ते हैं वो गड़बड़ हो जाएंगे, वो अपने बच्चे को नुकसान पहुंचा देंगे। तो कुछ इस तरह के जो नेगेटिव थॉट्स है वो नेगेटिव थॉट्स इनके दिमाग में आने लग जाते हैं। और ये जो नेगेटिव थॉट्स जो इनके दिमाग में आते हैं तो इससे और ज़्यादा डर लगने लग जाता है। क्यों डर लगने लगता है? क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ें सुन रखी है हमने, पावर ऑफ थिंकिंग, जैसा सोचोगे वैसा हो जाएगा। तो यहाँ पर ये नेगेटिव थॉट दिमाग के अंदर चल रहे हैं, इसका मतलब जीवन में क्या हो जाएगा? नेगेटिव हो जाएगा। दिमाग में हार्ट अटैक का थॉट आ रहा है, इसका मतलब मुझे क्या हो जाएगा? हार्ट अटैक हो जाएगा। मुझे लकवे का थॉट आ रहा है, इसका मतलब लकवा हो जाएगा। मुझे कैंसर का थॉट आ रहा है, इसका मतलब कैंसर हो जाएगा। मैं छत से कूद ना जाऊं, इसका मतलब मैं छत से कूद जाऊंगा किसी दिन। मैं अपने फैमिली वालों को नुकसान ना पहुंचा दूं, इसका मतलब मैं अपने फैमिली वालों को नुकसान पहुंचा दूंगा। ये जो पार्ट है वो इस चीज को यहां पर क्या कर लेते हैं, जनरलाइज कर लेते हैं। तो यहां पर इस चीज को समझना कि ना तो ये इस फॉर्म में यहां पे लागू होता है कि आप खाली एक जगह बैठे बैठे सोच रहे हो, सोचने के अलावा कुछ नहीं तो कुछ नहीं होने वाला। और यहां पर भी ये जो नेगेटिव थॉट आ रही है, सिंपल थॉट है, इससे कुछ नहीं होने वाला। सर ये, ये जो हमने पढ़ा है, सर हमने तो सुना है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जैसा सोचोगे वैसा हो जाएगा। भाई साहब ये जो फिलोसॉफीज जितनी भी लगती है, जितनी भी फिलोसॉफीज है वो सारी की सारी पॉजिटिव के लिए लगती है। दुनिया के अंदर जितने भी इलाज दिए गए हैं वो किसी ना किसी बीमारी के लिए दिए गए हैं, ना कि बीमारी पैदा करने के लिए इलाज दिए गए हैं। उसी तरह से जितनी भी ये फिलोसॉफीज है, ये कोई यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं है, ये सिंपल फिलोसॉफीज है जो किसके लिए दी गई है, पॉजिटिव के लिए दी गई है। लेकिन हम जब डरे हुए होते हैं तो हम जैसा फॉरवर्ड में सोचते हैं वैसा ही हम किस में सोचने लग जाते हैं, बैकवर्ड में सोचते हैं कि ऐसा करने से ये होता है। अगर पॉजिटिव सोचने से पॉजिटिव होता है तो नेगेटिव सोचने से क्या होगा, नेगेटिव। ऐसा हम सोचना शुरू कर देते हैं और यही जो सोचने का तरीका है ये हमारा मसला गड़बड़ कर देता है। यहां पर ये जो थ्योरीज है इसको बहुत अच्छे समझना कि ये जो फिलोसॉफीज है, ये जो फिलोसॉफीज है कुछ कंडीशंस है कि ये नेगेटिव थिंकिंग में काम करेगा या नहीं करेगा। यहां पर कुछ कंडीशंस है और वो भी कंडीशंस के अंदर ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट, समझना थोड़ा सा कि क्या कंडीशंस है कि जो भी नेगेटिव थॉट आ रहा है, सबसे पहला तो ये पॉइंट देखा जाता है कि आपका डिजायर है क्या उसके अंदर। तीन क्राइटेरिया है कि कोई भी नेगेटिव थॉट मैनिफेस्ट होगा या नहीं होगा। मेजर तौर पे हम इससे बहुत अच्छे से इसको समझ सकते हैं कि सबसे पहला क्राइटेरिया हमारी डिजायर का, कि हमारी इच्छा है क्या कि वैसा हो, क्या हमारी ऐसी डिजायर है, क्या हमारी ऐसी इच्छा है। दूसरा हमारा प्लान, और वो जो प्लान है दिमाग के अंदर वो किसी भी प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट वाला नहीं होना चाहिए, कि किसी भी प्रकार की डुअलिटी नहीं होनी चाहिए कि होगा नहीं होगा, ये नहीं, एकदम क्लियरिटी के साथ में प्लान। और तीसरा, हमारे एक्शंस। क्या हमारे एक्शंस ऐसे हैं जो खुद को बीमार करने वाले हो? जैसे मुझे यूँ थॉट आता है कि मुझे हार्ट का प्रॉब्लम हो जाएगा, तो क्या मेरे एक्शंस वैसे हैं? मैं खूब सारा खाए जा रहा हूं, कुछ एक्सरसाइज करता नहीं, खूब सारा मैं जंक फूड है वो कंज्यूम कर रहा हूं, बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं कर रहा, बस खाए पिए इतना ही काम कर रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा। यहां पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरे एक्शंस तो ऐसे, सर मैं तो पूरे दिन अपने आप को प्रोटेक्ट करने में लगा रहता हूं, मैं तो ये देखते रहता हूं कि कौन सी ऐसी चीज है जो आपके हार्ट को मजबूत कर दे, कौन सी ऐसी चीज है जो कोलेस्ट्रॉल को कम कर दे, कौन सी ऐसी चीज है जो मुझे मजबूती दे दे। मतलब मेरे एक्शंस तो क्या है, खुद को प्रोटेक्ट करने वाले हैं। मेरे एक्शंस इस नेगेटिव थॉट के अकॉर्डिंग नहीं है। मतलब यहां पर ये जो तीनों क्राइटेरिया में से अगर एक भी क्राइटेरिया अगर ये थॉट फुलफिल नहीं करता तो ये किसी भी रूप में मैनिफेस्ट नहीं हो सकता। और वैसे भी ध्यान रखना है कि ये सिंपल एक थॉट है, एक आपके दिमाग का एक सिंपल सजेशन है, रियलिटी नहीं है। और हम यही सबसे बड़ी गलती करते हैं, यही सबसे बड़ी मिस्टेक करते हैं कि हम इस थॉट को ही रियलिटी समझना शुरू कर देते हैं, हम इसी विचार को वास्तविकता समझना शुरू कर देते हैं। लेकिन वास्तविकता में और हमारे विचारों में बड़ा अंतर है और इस अंतर को हमें भीतर से समझना पड़ेगा, अपने पूरे मन के अंदर अच्छे से बिठाना पड़ेगा कि ये सिंपल मेरे दिमाग के अंदर नेगेटिव थॉट्स है, ये जो थॉट्स ये क्यों आ रहे हैं। कई बार प्रश्न पैदा होता है, सर मैं तो चाहता नहीं कि मेरे दिमाग में ऐसा नेगेटिव आए, मैं तो एक ऐसा व्यक्ति हूं जो सबके बारे में अच्छा अच्छा सोचता हूं, फिर भी इतना नेगेटिव क्यों? बेसिकली हम क्या करते हैं, अपने आसपास के सराउंडिंग की इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर लेते हैं। जो भी घटना घटित होती है, किसी के साथ में कुछ भी हुआ, कोई भी एक्सीडेंट हुआ, किसी के कोई भी हार्ट का प्रॉब्लम हुआ, किसी के कोई भी फैमिली प्रॉब्लम हुआ, हमने क्या किया कि सबका इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर लिया। अब दिमाग के पास तो सारी इंफॉर्मेशन है और बेचारे दिमाग का यही काम है कि वो सूचनाओं का सजेशंस आपको देता है। जैसे ही उसके पास में इंफॉर्मेशन है, जैसे उसके पास में स्टोर्ड कंटेंट है, उस कंटेंट के अकॉर्डिंग वो आपको क्या करेगा, सजेस्ट करता है, सजेशंस देता है। जैसे बेचारा गूगल है, तो गूगल में आप कुछ भी सर्च करते हो तो गूगल क्या करेगा, जो उसके पास में है वही तो आपको बताएगा, जो उसके पास में स्टोर्ड है। अब मैंने अगर मेरे भीतर नेगेटिव स्टोर कर रखा है तो दिमाग मुझे क्या बताएगा, नेगेटिव ही तो बताएगा। मैंने अगर अपने भीतर पॉजिटिव स्टोर कर रखा है तो दिमाग मुझे क्या बताएगा, पॉजिटिव बताएगा। गूगल में जो स्टोर कर रखा है वही चीज गूगल आपको बताता है। आपके घर के अंदर फ्रिज के अंदर जो भी मिठाई होगी, जो भी फ्रूट होगा, फ्रिज को खोलोगे तब वही तो मिलेगा, कोई दूसरा थोड़ी मिलेगा। तो हमारे अंदर क्या है कि नेगेटिव इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा कलेक्टेड होती है, नेगेटिव इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा स्टोर्ड होती है, उसके पैटर्न्स बने हुए होते हैं।
और यही जो पैटर्न्स है, इन पैटर्न्स के कारण हमारे दिमाग में क्या आता रहता है, ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट आता रहता है। वो सिंपल एक थॉट है जो कि किसी भी रूप में मैनिफेस्ट नहीं होने वाला, किसी भी तरीके से मैनिफेस्ट नहीं होने वाला। अगर आप इन तीनों क्राइटेरिया पे जाओगे, किसी भी रूप में वो मैनिफेस्ट नहीं होने वाला। हमें ये चीज बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। अब सर यहां से आपने जो एक्सप्लेन किया वो तो समझ में आ गया, लेकिन मन अंदर से नहीं मानता। यहां पे एक प्रश्न और बनता है कि सर आपने समझाया, समझ में तो आ गया, लेकिन मन जो है वो अंदर से नहीं मानता। तो इस चीज को थोड़ा समझना कि दोस्तों हमारे अंदर जो इनके नेगेटिव पैटर्न्स बने हुए हैं ना, मान लीजिए कि हमारे जो इन रियलिटी और हमारे अंदर मन के अंदर तकरीबन हजार नेगेटिव पैटर्न्स बने हुए हैं, हजार कड़ियां बनी हुई हैं, और जब तक वो हजार पैटर्न्स ब्रेक नहीं हो जाते, वो टूट नहीं जाते, वो जो सारी कड़ियां खुल नहीं जाती, तब तक हमारा जो अंतर्मन है वो इस बात को स्वीकार नहीं करेगा कि सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है। तो यहां पे हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पे हमें लगातार प्रैक्टिस करना पड़ेगा, लगातार अभ्यास करना पड़ेगा। कोई भी थॉट आता है उस थॉट को हमें डिस्प्यूट करना पड़ेगा, वैलिडेट करना पड़ेगा, टेस्ट करना पड़ेगा। भाई साहब मेरे को आ रहा है कि हार्ट का प्रॉब्लम, भाई मेरे कोई फिजिकल प्रॉब्लम है क्या, कोई ऐसी है जो मेरे कंटिन्यूस, नहीं नहीं सर कुछ नेगेटिव सुनता हूं तो घबराहट होती है, तो बेचैनी होती है। तो भाई साहब ये सिर्फ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, एंजाइटी के कारण है, कोई हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है, दिमाग का प्रॉब्लम है, हार्ट का नहीं है। हार्ट आपका एकदम परफेक्ट है, मतलब जैसे मोबाइल के अंदर एक हार्डवेयर होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है। हार्डवेयर एकदम परफेक्ट है, सॉफ्टवेयर जो हमारा माइंड है उससे रिलेटेड प्रॉब्लम है। दिमाग के अंदर कुछ नेगेटिव बिलीफ्स बन गए हैं, कुछ नेगेटिव पैटर्न्स बन गए हैं, बस उन नेगेटिव पैटर्न्स के कारण ही ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स क्या हो रही है, क्रिएट हो रही है। और उन पैटर्न्स को हमें बस तोड़ना है। जैसे ही हम हमारे इन पैटर्न्स को तोड़ देते हैं, इन पैटर्न्स को हटा देते हैं, इनको डिस्प्यूट कर देते हैं, इनको ब्रेक कर देते हैं, हम इस पूरी नेगेटिविटी से टोटली लिबरेट हो जाते हैं। पूरी तरह से हम इससे हट जाते हैं। ये नेगेटिविटी हमें परेशान नहीं करती। हमें बार-बार CBT का यहाँ पे प्रैक्टिस करना पड़ता है, कंटिन्यूसली अपने आप को इन तीन क्राइटेरिया की कसौटी के आधार पर हर नेगेटिव थॉट को हमें क्या करना पड़ता है, ब्रेक करना पड़ता है। और यहां पर जो सोचोगे वैसा मिल जाएगा, तो ऐसा है कि जिंदगी में सब कुछ मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये अधूरा सत्य है और इस अधूरे सत्य को सही तरीके से न जानने के कारण बहुत सारे लोग क्या हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे YouTube चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों हम लोगों ने ये जो नेगेटिव पैटर्न्स बने हुए होते हैं, उन नेगेटिव पैटर्न्स को किस तरह से हम ब्रेक करें, कैसे हम तोड़ें, इसके ऊपर हम लोगों ने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा कोर्स लॉन्च किया हुआ है CBT का, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने अंदर इंस्टॉल करके अपने जो नेगेटिव पैटर्न्स है, अपनी जो नेगेटिविटी है, उसको बहुत अच्छे से ब्रेक कर सकते हो, तोड़ सकते हो, अपने आप को पूरी तरह से पॉजिटिविटी की साइड लेके जा सकते हो और अपनी जितनी भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं उनको पूरी तरह से खत्म करने में बहुत अच्छे से हेल्प ले सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय।